हेलो फ्रेंड्स, आज मैं sabudana ki mithi khichdi की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही खिली खिली, एकदम बहुत ही अमेजिंग बनने वाली है। तो देख पा रहे होंगे यहाँ पे मैंने एक कप में साबूदाना लिया है। ये मीडियम साइज़ के जो साबूदाना आते हैं, मैंने वही साबूदाना को ले लिया है। तो साबूदाना की खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले इसका मेजरमेंट बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो मेजरमेंट के लिए मैंने एक कप में ले लिया साबूदाना और साबूदाना को अच्छे से रगड़ रगड़ कर धुल लूँगी। इसके सारे स्टार्च को निकाल लूँगी कम से कम तीन से चार बार धुल के। धुलने के बाद इसको छन्नी में रख दूँगी और जिस कप से आप साबूदाना लेंगे उसी कप से पानी भी डालना है। जितना साबूदाना उतना ही पानी डाल के चार पाँच घंटे के लिए सोख करके रख देना है। तो यहाँ पे मैंने चार पाँच घंटे के लिए साबूदाना को सोख करके रख दिया था और जब सोख हो गया था तो मैंने इस तरीके से छन्नी में डाल दिया था। तो फ्रेंड्स, छन्नी में डालने से आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल भी हाथ में पानी नहीं लगेगा, ये बहुत ही ड्राई हो चुका है। और ये आप देखिए दबा के उंगलियों के बीच से तो ये दब जाने चाहिए। साबूदाना परफेक्ट खिल के तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। यहाँ पे मैंने चूल्हे पे पैन चढ़ा दिया था, पैन गर्म हो चुका था तो मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच घी डाल दिया है। ये घर का देसी घी है और इस तरीके से चारों तरफ फैला देंगे ताकि साबूदाना हल्का हल्का चिपकने का डर है तो चिपके नहीं। तो आप देख पा रहे होंगे चारों तरफ मैंने फैला दिया है। फैलाने के बाद यहाँ पे सबसे पहले मैं मूंगफली डालूंगी, कुछ ड्राई फ्रूट्स को मैं रोस्ट करूँगी घी के साथ और साथ में काजू को और कुछ मैंने बादाम काट लिए हैं। इनको भूनने के लिए आंच को एकदम मीडियम टू लो रखना है और लगातार चलाते हुए इनको अच्छे से रोस्ट कर लेना है। फ्रेंड्स, ये मैं मीठी साबूदाना की एकदम खिली खिली खिचड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और अगर आप नमक खाते होंगे तो नमक डाल सकते हैं। मैं मेरे घर में नमक वाले व्रत में नहीं खाते हैं तो मैं यहाँ पे मीठी साबूदाना की खिचड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये सभी अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुके थे। तो यहाँ पे मैंने कुछ नारियल काट लिए थे सूखे हुए, इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में, लंबे लंबे, और इनको मैंने यहीं पे डाल दिया सबसे पीछे में, क्योंकि नारियल बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाता है। तो अच्छे तरीके से सारे रोस्ट हो चुके थे। तो यहाँ पे मैं साबूदाना डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स देखिएगा साबूदाना एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, एकदम से इधर आर पार दिखने लग जाएगा और एकदम खिली खिली बन के तैयार होने वाली है। तो इस तरीके से मैंने सारे साबूदाना को डाल दिया और फटाफट से इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आप नमक और जीरा पाउडर वगैरह खाते हैं तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, सेंधा नमक जो व्रत में खाए जाते हैं, लेकिन मैं मेरे घर में यूज नहीं करती हूँ नमक। तो यहाँ पे मैं मीठी साबूदाना की खिचड़ी बनाऊँगी। तो ये देख पा रहे होंगे आप कितना अच्छा ट्रांसपेरेंट हो रहा है साबूदाना और ये बहुत अच्छे तरीके से हो चुका है। तो अब हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा पैन चढ़ा दिया था और पैन में मैंने डाल दिया है दो से तीन चम्मच सूजी और सूजी को हल्का सा रोस्ट कर लूँगी बढ़िया से, ताकि इसमें जब तक अच्छी अच्छी खुशबू आने न लग जाए तब तक इसको रोस्ट करूँगी।
और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो मैं इसे क्या करूँगी कि साबूदाना में ऐड कर दूँगी। अब मैं सूजी क्यों डाल रही हूँ? सूजी इसलिए डाल रही हूँ ताकि इसमें अगर चीनी या तो गुड़ डालें तो उसमें जो चिपचिपापन होता है, अगर चीनी डालेंगे तो चीनी मेल्ट होगा। तो चीनी को मेल्ट होने की प्रोसेस को ये चीनी के पानी को सूजी खींच लेगा, जिससे हमारा साबूदाना एकदम खिला खिला और परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो चीनी भी हमने इसमें डाल दिया है अपने मीठे के हिसाब से, आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उतना चीनी डाल सकते हैं, या तो अगर गुड़ होगा, पिसा हुआ शक्कर आता है ना, वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सूजी को इसीलिए डाला था ताकि जब चीनी पानी छोड़े तो उस पानी को सूजी सारा सोख ले और हमारा साबूदाना का जो मीठी मीठी खिचड़ी वो अच्छे तरीके से परफेक्ट और एकदम खिला खिला बन के तैयार हो। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा साबूदाना का खिचड़ी बन के तैयार हो चुका है। तो अब मैं इसको व्रत वाले थाली में सजा लेती हूँ। तो सोमवार सोमवारी हो चुका है, इस साल का सावन का दो महीने लगने वाले हैं, तो आप इस तरीके से बना के खा सकते हैं। और मैं यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप थाली में निकाल के एकदम ट्रांसपेरेंट साबूदाना की खिचड़ी बहुत ही बढ़िया, बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। आप देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से बन के तैयार हुए हैं। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे कई फ्रेंड्स लोग हैं वीडियो को देखते हैं और लाइक नहीं करते हैं ना चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो यहाँ पे मेरा ये व्रत वाला थाली बन के तैयार हो चुका है। सावन का महीना में आता है, तो ये देखिए इस तरीके से साबूदाना का मीठी खिचड़ी आप बना के तैयार कर सकते हैं और खा सकते हैं। एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए राधे कृष्णा और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।